कैसे शुरू करें पटाकों का बिजनस करना चाहते हैं तो आपको बाकी बिजनस की तरह इस बिजनस के लिए भी लाइसेंस के आवशकता पड़ेगी 100 किलो से 600 किलो तका स्पाकल के अलावा आवाज वाले पटाके बेशना चाहते हैं तो राज्य की पुलिस से टेंपररी लाइसेंस लेना होगा लाइसेंस के लिए फॉर्म पॉलिस की वेबसाइट से मिल जाएगा ये लाइसेंस डिस्ट्रिक डेप्यूटी कमिशनर जारी करता है सुरक्षा के नेमों का पालन करते हुए आप टेंप्रिरी लाइसेंस मिलने पर पटाके बेच सकते हैं यदि इससे बड़े पैमाने पर आप बिजनस शुरू करना चाहते हैं तो दुकान या पक्का शेड होना अनिवारे है सौ किलो तक के पटाके बेचने के लिए पक्की दुकान या शेड की जरूरत नहीं होती है पटाके बेचने का लाइसेंस कैसे प्राप्ट करें दिवाली के टाइम पर अस्थाई आतिशपाजी लाइसेंस जारी किया जाता है यदि आप भी पटाकों का बिजनस करना चाहते हैं तो समय रहते अपलाई कर सकते हैं राज्य सरकार के द्वारा इसके लिए दिशा निर्देश तैकि जाते हैं सुरक्षा को देखते हुए समय पर नियमों में परिवर्थन किया जाता रहा है तो इसके लिए आप अपने आसपास के दुकानों से पता करें कि नियम क्या है लाइसेंस लेने के लिए आप उनलाईन पुलिस से वेब साइट पर जा सकते हैं तो आपको पुलिस से लाइसेंस लेना अनिवारे होगा ये लाइसेंस दो प्रकार प्रदान किये जाते हैं पर्मनेंट, टेंप्रोरी, टेंप्रोरी इस प्रकार के लाइसेंस आप फैस्टिव टाइम के लिए ही प्राप्त कर सकते हैं प्रियोग दिवाली में पटाके बेशने के लिए किया जाता है। यदि आप सिर्फ दिवाली के समय ही बिजनस को करना चाहते हैं, तो ये लाइसेंस आपके लिए हैं। आप टाइमप्री लाइसेंस लेकर इस बिजनस को शुरू कर सकते हैं। पर्मनेंट यदि आप पटाकों का बिजनस साल भर यानि की मुख्य आइस त्रोत की तरह देख रहे हैं, तो आपको पर्मनेंट लाइसेंस के आविशकता पड़ेगी। इस प्रकार के लाइसेंस से आप वर्ष भर पटाके बेच सकते हैं, इसका प्रियोग आतिशपाजी के लिए किया जाता है। आवेधन करने के बाद आपके निवेधन पर पोलाइस वेरिफिकेशन किया जाएगा, यदि सब ठीक रहा, तो आपको देशेरे से लेकर दिवाली तक के लिए पटाके बेचने के लिए लाइसेंस जारी कर दिया जाएगा। यदि आप साल भर के लिए लाइसेंस प्राप्त करना चाते हैं, तो आपको 500 रुपे का भुक्तान करना होगा। प्रतेग वर्ष आपको अपना लाइसेंस रिन्यूवल कराना होगा।